दिल्ली वालों को लग रहा होगा कि बारिश खत्म हो गई है तो यमुना का पानी जो उनके घरों में आ गया था वो प्रॉब्लम भी गई। आज न्यूज़ क्लिक की इस रिपोर्ट में आपको बताएंगे कि क्यों दिल्ली में फिर फ्लडिंग हो सकती है। जब न्यूज़ क्लिक के रिपोर्टर मुकुंद झा यमुना नदी पे बने Hathnikund Barrage पे गए, वहां इंजीनियर्स ने उन्हें बताया कि जब भी बारिश होती है यमुना का पानी haryana, दिल्ली और उत्तर प्रदेश में बांट दिया जाता है। पर इस बार ज़्यादा पानी छोड़ा गया दिल्ली की तरफ, क्योंकि इंजीनियर्स का कहना था उत्तर प्रदेश ने एक्स्ट्रा पानी की डिमांड नहीं रेज करी। इसी का रिजल्ट था दिल्ली में फ्लड्स और ज़्यादा पानी रिलीज होना। इनमें दिल्ली सरकार ने 25,000 से ज़्यादा लोगों को इवैक्यूएट करा है। टोटल अफेक्टेड पॉपुलेशन का अभी तक कोई ऑफिशियल आंकड़ा नहीं आया है। पर क्या दिल्ली में फ्लडिंग की सारी गलती haryana और उत्तर प्रदेश की थी? इस बार ITO बराज के 32 में से 5 गेट्स जैम थे। इसकी वजह से लगता है कि ITO के पास दिल्ली सेक्रेटेरिएट और lalquila में फ्लडिंग हुई। आज 19 जुलाई तक इस बराज के दो ही गेट्स खोले गए हैं। 2019 में दिल्ली में 8 लाख क्यूसेक पानी Hathnikund Barrage से आया था। 2023 से 3 गुना ज़्यादा, पर ऐसा फ्लड नहीं आया था उस साल। नेक्स्ट हम देखते हैं दिल्ली में यमुना का हाल। फरवरी में एनजीटी यानी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने कहा कि दिल्ली में यमुना नदी को साफ करने में कई कमियां हैं। इनकी वजह से भी यमुना में हर साल फ्लडिंग हो रही है। हम दो मेन कारण देखते हैं, यमुना की डीसिल्टिंग यानी मलबा साफ करना और दिल्ली का ड्रेनेज सिस्टम, जिसमें आता है स्टॉर्म वाटर ड्रेन्स यानी बारिश के पानी को ले जाने वाला कनाल सिस्टम और दिल्ली का सीवेज सिस्टम। दिल्ली में 18 मेजर ड्रेन्स हैं, इनमें से जनवरी तक सिर्फ 11 की कुछ सफाई की गई थी। दिल्ली में 44 सब ड्रेन्स यानी छोटे-छोटे नाले भी हैं। इनमें से Delhi government की रिपोर्ट खुद कहती है कि 17 में सफाई की ज़ीरो या निल प्रोग्रेस थी। पर इन ड्रेन्स में सिर्फ बारिश का पानी नहीं होता है, सीवेज और कंस्ट्रक्शन मलबा भी यमुना में जाता रहता है। इसीलिए यमुना खादर के साथ-साथ हमने 2023 में नॉर्थ वेस्ट दिल्ली जैसे इलाकों में भी फ्लडिंग देखी। ऑब्वियस सी बात है, जब सफाई नहीं होगी तो storm water system, sewage system और यमुना चोक होंगी और बारिश आने पे ओवरफ्लो होगा, जिसका मतलब है फ्लडिंग। न्यूज़ क्लिक के रिपोर्टर रवि कौशल अपनी रिपोर्ट में दिखाते हैं कि यमुना के बीच में टापू हैं जिन पे बड़े-बड़े जंगल उग रहे हैं। ये सब डीसिल्टिंग ना कराने की वजह से है, जबकि एक्सपर्ट्स कहते हैं कि अगर नदी के फ्लो में एक भी पिलर बन जाए तो पानी का नेचुरल फ्लो रुक जाता है, जिससे होती है फ्लडिंग।
अब दिल्ली के सीवेज का हाल देखते हैं। दिल्ली हर रोज़ 100 से 200 मिलियन गैलन स्टॉर्म वाटर और सीवेज लाइंस के थ्रू डायरेक्टली यमुना में अपने सीवेज को फेंक देती है। और दिल्ली में ऐसे भी ड्रेन्स हैं जो रेवेन्यू रिकॉर्ड पर हैं ही नहीं। ये एनजीटी और दिल्ली गवर्नमेंट की रिपोर्ट्स खुद कहती हैं। तो ये थी दिल्ली फ्लड्स की कुछ वजह। आप हमारी ग्राउंड रिपोर्ट से आइडिया ले सकते हैं कि क्यों दिल्ली में पच्चीस हज़ार से ज़्यादा लोग फ्लड रिफ्यूजीज़ बन के रह गए हैं। न्यूज़ क्लिक की और रिपोर्ट्स देखते रहिए। हम 2023 फ्लड्स के बाद दिल्ली का हाल आप तक लाते रहेंगे।